आपके बच्पन से लेकर आज तक आपके मन की जैसी भी हालत रही है जरूरी नहीं है कि आपके मन की हालत हमेशा वैसी ही रहे कुछ ऐसा ढूंडिए जिसके लिए आप में जुनून हो आपको कुछ तीवता बढ़ानी है ध्यान अपने आप लगेगा सबसे आसान काम है अपने मन के ढाचे को बदलना देखें अगर बात शरीर और मन की हो तो दो इंसानों की शमता कभी भी एक जैसी नहीं होती शारेरिक की आमान सिक रूप से एक इंसान जो कर सकता है दूसरा वो नहीं कर सकता वो कई तरीकों से अलग होते है अक्सर नाम दे दिया जाता है मुझ में ध्यान की कमी है मैं ADD, ABC, XYZ हूँ कितनी सारी चीज़ें बात तो ये है कि खुद को बहतरीन कैसे बनाया जाए, है ना? आप ध्यान नहीं दे पाते पर मुझे एक अलग ही समस्या थी मैं बहुत जादा ध्यान देता था अगर मैं यहाँ ध्यान देता तो अपना ध्यान वहाँ नहीं दे पाता था मैं बस इसे घंटों तक देखता रहता था लोग उन्हों सचा ये भी एक समस्या है लोगों को ये एक समस्या लगी वो बस एक ही चीज़ को देखता रहता है मुझे वो स्थिति आज भी याद है वो कितनी अजीब थी आप जानते हैं मेरे पिता ने पूरे जीवन जबर्दस्त पढ़ाई की पर दुर्भा किसे उन्होंने मेरे जैसा बेटा पैदा किया जैसे पढ़ाई की कोई चुनता ही नहीं थी किसी भी तरा की तो उन्हें डिसिप्लिन बहुत पसंद था और हर शाम साथ से नौ तक हर रोज हम चारो भाई और बैनों को पढ़ना होता था स्कूल की किताब मैं एक किताब उठाता था मेरे लिए हर किताब एक सी होती थी फिर मैं उसे खोलता था चाहे पेज कोई भी हो मैं बस खोलता था और मुझे पेज पर कुछ छोटे धबे कागस पर कागस पर कुछ दोश मिलते थे मैं बस उन्हें देखता था बस बात खत्म ये मेरा ध्यान ऐसे खीचते थे कि मैं दो घंटे उन्हीं को देखता रहता था मैं कुछ नहीं पढ़ता था पर मैं उपर या यहां वाहां नहीं देखता था क्योंकि मेरा ध्यान वहीं होता था दो घंटे मैं बस उसी को देखता था क्योंकि एक धब्बे में इतना कुछ है उस एक कण में पूरी दुनिया है लोग पूरा जीवन आणू या परमानू को देखते हुए बिता चुके हैं धब्बा तो परमानों से बहुत बड़ा होता है पर लोगों को ये पागलपन लगा क्योंकि मेरा ध्यान बहुत ज़ादा था तो खुद को नए-ने नाम मत दीजे कौन तह करेगा कि आप में अटेंशन की कमी है कैसा कोई स्टैंडर है कि कितना ध्यान देना चाहिए या आपको कितना ध्यान मिलना चाहिए ऐसा कोई स्टैंडर कहीं नहीं है है ना आप खुद बना रहे हैं समस्या ये है कि बचपन से ही बच्चों पे ठपपा लगा दिया जाता है और उन्हें जीवन भर उसी लेबल के साथ पहचाना जाता है पांच की उमर में आपके ध्यान का स्तर या छे की उमर में पंद्रा साथ या बीस की उमर में आपकी ध्यान का स्तर बिलकुल अलग हो सकता है, है ना? क्या कई लोगों का ये इस तर बहतर नहीं हो गया है? है ना? स्कूल के पहले दिन आपको कुछ समझ में नहीं आया, बाद में आ गया? या शायद पहले दिन आपको लगा कि आपको सब समझ में आ गया, पर साल भर आपने कुछ नहीं किया? हाँ या ना? आप? आप एक जवान आप्मी हैं, क्या पडोस में लड़किया हैं? मैं मेकैनिकल इंजीनिर हूँ तो नहीं, वो ठीक है मैं मेकैनिकल इंजीनिर हूँ क्या पडोस में लड़किया हैं मैंने पुछा नहीं आम तोर पर इंजीनियर ऐसे महलों में रहते हैं जहां लड़कियां कम होती हैं इसलिए वो किसी वज़ाई से दूर चली गई हूँ यह कहां से आया मेकैनिकल इंजीनियर मिशीन आपके सिर में है तो आप यूँआ है अब आप किसी की तरफ खिचते हैं ध्यान देना ज़रूरी नहीं है है न हलो ध्यान नहीं देना पड़ता वे खुद समा जाते हैं तो यह बस रूची की बात है अगर किसी चीज में आपकी गहरी रूची है तो ध्यान लगेगा यह क्यों नहीं लगेगा पर फिलहाल किसी चीज में आपकी रूची नहीं जगी है पता नहीं आप लंदन में कौन सी मशीन संबाल रहे हैं, सुनाया कि घड़ी रुप गई है, तो अगर कोई चीज आपको बहुत आकर्शित करे, तो ध्यान क्यों नहीं लगेगा, ध्यान लगेगा, क्या वैसा लगेगा, जैसा दूसरों का लगता है, शायद नहीं, स्कूल में जो होता था, उस पर मेरा कोई ध्यान नहीं लगा, क्योंकि मुझे वो दिल्चस्प नहीं लगता था, पर मेरा ध्यान बाकी सभी चीज़ों पर लगता था, तो मतलब ये है कि मुझे ध्यान की कमी थी नहीं, वो ब्लाक बोर्ड पर जो लिखते थे मुझे उसमें दिल्चस्पशी नहीं थी बस तो अभी दुर्भागे से पडोस की सभी लड़कियां दूर चली गई है तो आप में ध्यान की कमी है कुछ ऐसा ढूंड़िये जिसके लिए आप में जुनून हो, ध्यान लगेगा क्यों नहीं लगेगा जरूरी नहीं है कि मेरी कही वी चीज़ पर, कोई भी चीज मैंने लड़कियों का उधारा निस्त ले लिया क्योंकि एक केमिकल सपोर्ट होता है हां? आपकी केमिस्ट्री आपका ध्यान लगवा देती है वरना ध्यान लगाने के लिए थोड़ी ज़ादा कोशिश जरूरी है आपको थोड़ा जुनून रखना होगा ताकि आपको कोई चीज जरूरी लगे जो आपके लिए जरूरी हो अगर ये समझ में आ गया तो ध्यान अपने आप लगेगा मुझे पता है कि लोग कुछ और कहेंगे पर मैं कह रहा हूँ कि बच्पन से लेकर अब तक आपके मन की जैसी भी हालत रही है जरूरी नहीं है कि आपके मन की हालत हमेशा वैसी ही रहे सबसे आसान काम है अपने मन का धाचा बदलना है न? अपने शरीर का धाचा बदलना बहुत मुश्किल है अपने मन का धाचा बदलना सबसे आसान काम है क्योंकि यही सबसे लचिली चीज है पर आपने अब उसे ही ठोस बना लिया है अपने सिर का आप क्या काम लेना चाहते हैं? बस headbutting? मैं पूछ रहा हूँ आपको इसे जितना हो सके लचीला रखना चाहिए है ना? हलो? अब आपने इसे एक concrete block जैसा ठोस बना लिया है आपका इरादा क्या है? मुझे लगता है तभी इतने सारे लोग football देखते हैं बस यही चीज़ आपको पसंद है अगर अच्छे से करें तो ये भी ठीक है पर सेर का इस्तेमाल कई तरीकों से हो सकता है और बहुत से काम आप तभी कर सकते हैं जब आप इसे बिलकुल तरल और लचीला रखें वरना ठोस कॉंक्रीट के ब्लॉक से कुछ ही चीज़े हो पाएंगे तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि वो चाहे आपको जो भी नाम दे अगर आप चाहें आप अपने मन का धाचा बदल सकते हैं जब अपने मन का रखें कर दो कर समय कर दो दो कर सकत्के हैं